हेलो स्टूडेंट्स, मैं बीपी सिंह आज आपके लिए Number Theory का थर्ड लेक्चर लेके आया हूं और इस लेक्चर में मैं आपको वो थ्योरम कराने जा रहा हूं जो हर साल एग्जाम में आती है, जिसका नाम है एल्गोरिथम, Division Algorithm. ये लगभग हर साल आती है। मैं थ्योरम भी प्रूफ कराऊंगा और इस पर बेस्ड इंपॉर्टेंट दो एग्जाम्पल भी दूंगा। ठीक है, तो आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, कहीं से भी आप स्किप न करें, पूरी वीडियो समझ में आएगी। और जब वीडियो आपको अच्छी लगे और पूरी समझ में आए एक एक पॉइंट, तो प्लीज आप कमेंट जरूर करना और मैं आपके कमेंट का जवाब जरूर देता हूं। ठीक है, तो चलिए बताते हैं Division Algorithm Theorem का स्टेटमेंट, फिर उसे हम प्रूफ करेंगे। Division Algorithm, इसका स्टेटमेंट आप सब जानते हैं, बस वो मुझे लिख के दिखाना है इसका statement. Statement given integers, integers ले लिए मैंने ए एंड बी, और बी जो है इंटीजर क्या है, मैं यहां लिखे देता हूं वेयर बी इंटीजर होना चाहिए पॉजिटिव। कहने का मतलब जीरो से बड़ा हो और नेगेटिव ना हो, ऐसा होना चाहिए, दो चार पांच छह दस, क्योंकि बी यहां डिवाइजर है और ए क्या है, डिवाइडेंट है। मैं इसका एक एक लाइन समझा के चलूंगा आपको। वेयर बी क्या है, पॉजिटिव है, there exist unique integer, integers Q and R, और ये दोनों हैं क्या, कॉल्ड, पुकारे जाते हैं कोशेंट और रिमाइंडर। क्या कहते हैं इनको हम, कोशेंट और आर को रिमाइंडर, सच दैट, तब उसने कहा A equal B Q plus R where zero is less than and equal R is less than and equal B. इससे तो आप क्लियर समझ गए होंगे कि ये Divisibility वाले टॉपिक में मैंने आपको पढ़ाया है। क्लियर? आज इस थ्योरम में मैं एक एक वर्ड आपको समझा के चलूंगा। अब यहां देखिए, मैंने ये ले लिया सेवन की डिवाइड कर रहा हूं मैं थर्टी सेवन में, ये बात जानते हैं। तो यहां सेवन क्या है, डिवाइजर है, और थर्टी सेवन क्या है, डिवाइडेंट है। इसका मतलब ये बी है और ये ए है। अब आप एक बात बताइए, बी की टेबल पढ़नी पड़ेगी आपको, सात की टेबल पढ़नी पड़ेगी, कहां तक, थर्टी सेवन से एक ज्यादा तक, तभी तो आप बता पाएंगे कि क्या बार जाएगा इसमें। ठीक है, तो सात की टेबल आप पढ़ेंगे, सात, सात दूनी चौदह, सात तिया इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात पन्ना पैंतीस, सात छीन बयालीस। इसका मतलब ये एक ज्यादा लेंगे और एक कम, पैंतीस से, क्योंकि यह कितना है, सैंतीस है, तो यहां हम सैंतीस बीच में अगर आता है तो ये छोड़ो, एक ज्यादा लेंगे और एक कम लेंगे, इसके बीच में सैंतीस आता है।
तो मैं यही बात यहां लिखने जा रहा हूं कि बी कोई सेट बनाएंगे मल्टीप्लाई का, कहां तक, जो ए से ज्यादा हो और एक कम हो तभी तो डिवाइड जा सकती है। तो मैं कैसे लिख रहा हूं वो देखिए प्रूफ में। सबसे पहले मैंने ये कह दिया if A is less than B, तो ये जबकि बी यहां बड़ा दिखाया और बी में डिवाइजर ले रहा हूं तो यहां इंपॉसिबल है। ऐसी कंडीशन में हम यहां बी इंटू क्यू की वैल्यू जीरो आएगी तो क्या बचेगा, ए ही होगा, तो ये यहां से नहीं होगा। आइए अगेन इफ यहां से ये सॉल्व होगा, यदि ए बड़ा या बराबर है बी के, यहां सैंतीस है तो यहां सैंतीस भी हो सकता है बराबर, सैंतीस की डिवाइड सैंतीस में जा सकती है, या फिर ये छोटा तो है, यह देख लो क्या है, बी छोटा है। अब हम क्या कर रहे हैं, जब ये है तो now let us consider the set of multiply of B of B which is as B की यहां मल्टीप्लाई हो रही है, बी ये टू बी ये थ्री बी, तो मैं लिखे देता हूं मल्टीप्लाई होगी B two B three B four B, last में क्यू बी और एक इससे ज्यादा होगा क्यू प्लस वन बी। ये क्यू बी की जगह पे तो यहां पैंतीस है, बीच में इसके ए होगा, फिर मैंने उससे केवल एक प्लस किया है, इससे ज्यादा नहीं कर सकता। यहां कै बार जा रहा है, सात पंजे पैंतीस बार जा रहा है, तो पैंतीस से यहां में मैं क्यू में अगर एक और जोड़ दूं इतना, तो सात छिंग बयालीस प्लस जो रिमाइंडर होगा वो होगा ही होगा, इतना ही कर सकते हैं। ये इसीलिए लिखा है। इसका मतलब यहां जो बी क्यू है, ये जो पैंतीस है, इस सैंतीस के लिए ग्रेटेस्ट मल्टीप्लाई है, इससे ज्यादा मल्टीप्लाई अगर आप बढ़ते हैं तो बयालीस पे पहुंच जाएंगे, सैंतीस से आगे पहुंच जाएंगे। तो इसीलिए इसी को मैं ग्रेटेस्ट मल्टीप्लाई कहूंगा सेवन की, ठीक है। तो मैं ये बात लिख रहा हूं, यहीं से लिखे देता हूं, let B Q is the greatest multiply of B. तो इसकी जो मल्टीप्लाई है वो क्या होगी, केवल क्यू बी होगी, सच दैट, तो ये B Q less than and equal A, लेकिन यहां less than and equal B Q plus one, ऐसे लिख सकते हैं। आइए फिर समझाता हूं। यहां ये कितना है, पैंतीस लेस देन एंड इक्वल सैंतीस, लेकिन गारंटी से लेस देन क्या होगा, बयालीस। अब आप कहेंगे सर जी ये बराबर कैसे हो सकता है, मैंने अभी बताया था ना यहां सैंतीस भी हो सकता है, तो ये बी क्यू जो हाईएस्ट है वो इसके बराबर भी हो सकता है। कैसे, अगर मैं यहां सात पैंतीस लिख देता, यहां ये देखिए थर्टी फाइव लिख देता, तो सात पन्ना पैंतीस, तो ये जो पैंतीस है इन दोनों की गुणा के बराबर है, ये पैंतीस बराबर सात गुणा पांच, तो ये बराबर भी हो सकता है इसके, लेकिन बड़ा तो यहाँ है ही है, छोटे होने पे तो यहाँ कैंसिल हो जाता, कहाँ लिखा है मैंने, छोटे होने पे तो ये जीरो आ जाता है यहाँ, तो ये तो हम यूज ही नहीं कर पाएंगे, टेस्ट फेल है ये। अब ये बात समझ में आ गई क्लियर कि जो ए है, ये वाला ए इस हाईएस्ट बी क्यू और ये कितना है बी क्यू प्लस वन के बीच में है, बराबर मैंने इसलिए लगा दिया कि यहां देख लो इन दोनों की गुणा 35 इस 35 के बराबर है, तो ये बराबर भी साइन सही है। क्लियर? यहां तक अगर आपको थ्योरम ये बिल्कुल इजी लग रही हो तो प्लीज कमेंट जरूर करना कि गुरुजी एक एक पॉइंट हमारी समझ में आया है। अब मैं एक काम करता हूं, इस पूरे में से बी क्यू माइनस कर देता हूं, कर देता हूं, तो इधर B Q minus B Q less than and equal A minus B Q less than आएगा, इसकी पहले से मल्टीप्लाई कर लो, प्लस बी कर दी माइनस बी क्यू, दोनों और मैंने चार इधर को भी इधर को भी क्या बी क्यू माइनस कर दिया, इससे तो ये कट गया, इससे ये कट गया, यहां बचा zero is less than A minus B Q is less than B. यहां तक कोई परेशानी? आ गया आंसर, देखो कैसे आ गया। अगर मैं इसकी जगह पर आर रख देता हूं तो देखो ये आ रहा है, और जब इसकी जगह पे आर रखोगे तो कंपेयर करने पर ये बन जाएगा, प्रूफ हो गया। तो कोई टफ तो नहीं लगी। आगे एक दो लाइन और लिखते हैं। इसका मतलब हम अगर यहां लेट ये कह देते हैं A minus B Q equal R, तो दिस इंप्लाइज ए बराबर हो जाएगा ये बी क्यू प्लस आर, तो इसकी जगह पे क्या हो जाना चाहिए, where zero is less than and equal, यहां क्या माना है आपने, आर लेस देन बी। यही तो प्रूफ है। कोई ऐसी टिपिकल बात तो नहीं लगेगा कितना बड़ा भंडार है, कुछ भी नहीं है। एक लाइन और लिख दूं, थोड़ी अच्छी लगेगी, यहां साफ करके, बस ये मुझे साफ करना है। That is R equal A minus B Q, तो इसका मतलब ए बराबर ये इधर आ गया बी क्यू प्लस आर, जहां पर zero is less than and equal R is less than B, such that अगर ए बराबर आपका आया है बी क्यू प्लस आर तो zero is less than and equal R is less than B. अभी यहां एक चीज और रहेगी, अभी तो ये आधी प्रूफ हुई है। ये यूनिक कह रहा है, यूनिक इंटीजर। यूनिक इंटीजर का मतलब है कि अगर यहां ये जो कोशेंट और रिमाइंडर हैं, मैं दूसरी कोई फॉर्म मानता हूं, वहां कोशेंट और रिमाइंडर Q1 और R1 करता हूं, और कोई ऐसी कंडीशन बन जाए कि Q इक्वल Q1 हो जाए और R इक्वल R1 हो जाए, तो इस प्रोसेस को हम यूनिक कहते हैं। क्लियर समझ में आ गया? तो ये टॉपिक अभी और बताते हैं। चलिए तो बस यूनिकनेस और बताते हैं। अगला टॉपिक है इसी में यूनिकनेस।
यूनिकनेस में मैं दो इंटीजर ले रहा हूं जो एग्जिस्ट होंगे, पॉसिबल, उनका कोई सेट बना रहे हैं, Q1 R1 और QR में। If possible there exist two set of integer QR और Q1 R1, जहां पर यह हम जान चुके हैं zero is less than and equal R is less than B था, और इसके लिए zero is less than R one is less than B। ये कोमा है, बी वन नहीं है, कोमा दोनों के लिए, इसके लिए ये और इसके लिए ये। तब हमने क्या दिखाया था एल्गोरिथम, DIVISON ALGORITHM से। तब अभी हम प्रूफ कर चुके हैं A equal B Q plus R, जहां पर zero is less than R is less than B। अगर यहां क्यू वन आर वन कर दूं तो B Q one plus R one, जहां पर zero is less than R one is less than B लिख सकते हैं। ये दोनों सेम है तो ये सब जो आंसर आएंगे, ये जो आया इससे ही आया, ये जो आया इससे ही, ये वैल्यू ए के बराबर है और ये वैल्यू भी ए के बराबर है, इसका मतलब ये दोनों बराबर। B Q plus R equal B Q one plus R one, इसे इधर ले आइए, B Q minus B Q one, इस आर को इधर ले जाइए, R one minus R, B common ले लेते हैं तो Q minus Q one equal R one minus R. This implies, इसे मैं ऐसे लिख सकता हूं R one minus R equal B Q minus Q one. अब आपको पता है कौन सी फॉर्म बन गई, इससे पहले लेक्चर में Divisibility में पढ़ाया है, दोबारा देखिए, आपने लेक्चर देखा भी होगा, यहां लिखे देता हूं, यहां जगह है। अगर मैं ये कहूं A is a divisor of B, there exist C belongs to I, तो ये जो B है ये B बराबर होता है A इंटू सी के। इसका मतलब क्या हुआ, A is divisor, A की इसमें डिवाइड हो रही है तब यहां मल्टीप्लाई में है, इसका मतलब B की इसमें डिवाइड होगी, तो मैं इसे लिख सकता हूं इसके आधार पर B is a divisor of R one minus R. ये तो गड़बड़ हो गई, कैसे हो गई, बट मैं यहां दिखा रहा हूं आपको आर वन माइनस आर, अगर मैं यहां मोड लगा दूं कोई फर्क नहीं है, ये छोटा होता है बी से, भाई रिमाइंडर तो कोशेंट डिवाइजर से छोटा ही होगा, और यहां तो अंतर भी है तो ये इससे छोटा होगा, जब छोटा होगा तो इसकी यहां में डिवाइड कहां से चली जाएगी, इम्पॉसिबल। तब सो that, अभी ये बात समझे कि नहीं समझे, बी डिवाइजर होता है, बी की भाग करते हैं और ये रिमाइंडर होता है, लेकिन यहां तो उल्टा हो रहा है, रिमाइंडर में बी की भाग हो रही है और रिमाइंडर बी से छोटा होता है, तो ये नॉट पॉसिबल, इसलिए किसके बराबर रख देंगे इसे, जीरो के। R one minus R equal to zero. जैसा शुरू में मैंने इस थ्योरम में पहले दिखाया था, ये टेस्ट यहां फेल हो जाएगा तो नहीं करते। बी ग्रेटर देन ए से होता तो वहां कोशेंट वगैरह सब जीरो हो जाते, वही यहां तो किसके बराबर रख दिया, जीरो के। इसका मतलब आर वन इक्वल आर. अब ये आर वन इक्वल आर अगर मैं यहां रख देता हूं इसमें ये वैल्यू, तब ये क्या हो जाएगा, या ऐसे देख लो R one minus R equal यहां जीरो रख देते हैं तो B Q minus Q one equal zero, क्योंकि बी बड़ा है जीरो से, मतलब जीरो नहीं है तो बी यहां जीरो में चला जाएगा, Q minus Q one equal zero तो क्यू बराबर क्यू वन। दैट इज जब ये वैल्यू आ गई R equal R one Q equal Q one, इसी प्रोसेस को हम यूनिकनेस कहते हैं। दोनों सेम आ गए, आर बराबर आर वन, क्यू बराबर क्यू वन, मतलब अलग अलग नहीं है कि दो नहीं है, ये एक ही है। लग रहा नहीं लग रहा इक्वल का साइन, तो ये दोनों यूनिक हैं। तो आज की थ्योरम आपको कैसी लगी प्लीज आप कमेंट करके जरूर बताएं। एक थ्योरम के लिए मुझे काफी टाइम लगाना होता है तब जाके बन पाती है। हाँ, अभी मैं इस पर बेस्ड दो एग्जाम्पल और बताने वाला हूं जो कि ये थ्योरम और अच्छी तरह आपकी समझ में आ जाए और आज ही रट जाए आपको, ठीक है। तो छोटे छोटे दो एग्जाम्पल और बताए देता हूं आपको। मान लीजिए लेट ए इक्वल 21 और बी इक्वल 4, तो ये डिवाइडेंड है और ये डिवीजर है, तो स्वाभाविक है डिवीजर की आप टेबल पढ़ेंगे B two B three B four B, तो इसकी टेबल कहां तक पढ़ेंगे, चार एक चार दूनी आठ, बारह, चार चौक सोलह, चार पंजे बीस और चार छीन चौबीस। इससे केवल एक ज्यादा। हमने यहाँ क्या देखा, हम जो टेबल पढ़ रहे हैं वो मैक्सिमम बी क्यू यहां होगा, क्योंकि यहां बीच में क्या आएगा 21 और यहां बी क्यू प्लस वन होगा। क्लियर हो गया। इसका मतलब बी क्यू बराबर आ गया 20 और बी क्यू प्लस वन है 24 और ए बराबर कितना है तुम्हारा यहाँ 21 था और बी बराबर 4। तो अभी DIVISON ALGORITHM बता रहे थे तो वो क्या था, A equal B Q plus R. तो ए की जगह पे कितना आएगा, बी तो मेरे पास है, क्यू की टेबल कहां तक पढ़ोगे, ग्रेटेस्ट 1 2 3 4 5 तक पढ़ा, इंटू पांच, तो चार पंजे बीस, कितना बचा रिमाइंडर, एक बचा, प्लस का वन। तो हमने यहां क्या देखा, Q इक्वल आ गया फाइव और R इक्वल आ गया वन। एक और लेते हैं, चलिए यहां पर लेट A इक्वल ले लो 36 और B इक्वल सेवन, तो सात की टेबल 36 से एक टर्म ज्यादा तक पढ़नी होगी। सात एक सात, सात दूनी चौदह, सात तिया इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात पन्ना पैंतीस और सात छीन बयालीस। हाईएस्ट बी क्यू यहां है, इसके बीच में ये 36 आएगा, ये क्यू प्लस वन, तो यहां लिख दो बी क्यू बराबर 35 और क्यू प्लस वन इक्वल 42। हम ये जानते हैं A equal B Q plus R, A की जगह पर कितना है 36, अब बी की जगह पे कितना है 7, क्यू निकाल लो, कितनी बार जा रही है, यहीं तक तो जा रही है बी क्यू, एक दो तीन चार, नहीं एक दो तीन चार पांच, पांच तक टेबल पढ़ना है, तो क्यू की जगह पे हो गया पांच, सात पन्ना पैंतीस, यहां छत्तीस है, रिमाइंडर बचा एक, तो यहां पर क्यू इक्वल फाइव आ गया, आर इक्वल वन। आज की वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज कमेंट करके जरूर बताना, और अपने एक फ्रेंड के साथ अगर मेरी वीडियो शेयर कर दी तो मुझे बहुत खुशी होगी। और नेक्स्ट अब मैं इसके बेस पर कुछ एग्जाम्पल लेके आऊंगा, ठीक है।